बावा देवा दिदेव महादेव सुगंदा ने देखा कि रिशियों के नेत्र नहीं खुले वो सेवा में लग गई मंदिल जाओ सत्संग में जाओ गुरु द्वारा जाओ गुरु की शर्णागती में जाओ या किसी पुन्य जगहा पर धर्म की जगह पर आप जाएं तो सेवा जरूर दे यहाँ पर भी मेरी माताएं बेटी हैं मेरी जीजियां बेटी हैं मेरे भाई लोग बेटे हुए हैं उनसे निवेदन करेंगे कि अगर मुका लगे तो सेवा जरूर दे जो सुख है सेवा में वो सुख दुनिया में कहीं नहीं मिले आए आप लोगों से हम कहते आएं है कि घर से चला करो तो पानी की कितनी बॉटल लेकर चलना है जम के बुलो जरा दो अपने साथ में थोड़ा थोड़ा सा इसा समन जो अपने पास में कोई बेठा हो कोई भूका हो अपने एक पानी की बॉटल में से थोड़ा पानी किसी का मुक जूटा करा सुख क्या मिलेगा क्या देगा वो ये तो तुमको तीन महीने के अंदर बाबा वताई देगा कि वो कितना प्रदान करता है क्या देता है उन्होंने पत्र में लिखा कि पंडाल में बेट कर कथा सुनना पंडाल में बेट कर सेवा करना आपको भी हम कथा में कहते रहे अपने जल में से अगर एक बूंद जल भी अगर किसी को पिलाया है किसी का मुख अगर एक जरा सा भोजन से भी जूटा कराया है तो लिख कर रखना कि मैंने इतनी तारीक को शुख अथा के अंदर ये पुन्य करा था वो तुमें तीन महीने में बाबा क्या देता है ये उसकी उप्रा है क्या देगा वो, क्या परदान करेगा ये उसकी उप्रा है और पहले से नियम रहा है यह सारे पत्र आपके पास में है मोबाइल नंबर भी है एड्रेस भी है जिन जिनके मन में संशय हो इनके मोहले में इनके गाउं में इनके छेत्र में आप जाओ और बड़े प्रेम से पूछो कि बाबा की करुणा, शंकर की कृपा क्या होती है खाली न जाता कोई तर से तुम्हारे, मैं भी खड़ा हूँ ननी बाबे बसाँ अपने रड़े से लगा लो लगा लो गिरी जा रही हो उठा लो खोले अपने दर से अब तो नटा लो सुगंदा ने संतों की सेवा करे रिशियों की सेवा करे इंतजार करा थोड़ा इंतजार करना एक महीने में अगर कामना हो तो महीने में कामना हो तीन महीने में कामना हो एक बार पशुपती बरस से कामना हो एक बार सुला सुंबर के बरस से कामना हो एक बार भगवान के जल चड़ाने से कामना हो छोड़ना मती क्योंकि जितना समंद परमात्मा से पुराना होते चले ज समंद पुराना था समंद पुराना सुगंदा ने भाज जो रिश्यों के नेत्र खुले इंतजार करती रही थी इंतजार शिव को जल चड़ाने वाले एक बात याद रखना थोड़ी प्रतिच्छा जरूर कर दो परिच्छा वो करेगा प्रतिच्छा तुम करिए शिव को जल चड़ाने वाला प्रतिच्छा करना इंतजार करना इतनी जल्दी डोलना मती कि मेरा काम नहीं हुआ तो मैं मंदिर नहीं जाओंगे मेरा काम नहीं हुआ तो मैं संकर जी के मंदिर नहीं जाओंगे आप मंदिर के अंदर भी नहीं जा सकते तो शिवालाई के सामने से मंदिर के सामने से निकल कर जाते जाते श्री शिवाए नमस्त उभ्यम कहते भी निकल गए तो भी बाबा सुन लेता सरा जैशु साज जैशु उसको आडंबर पसंद नहीं है मेरे शंकरवगवान कुछ छल पसंद नहीं है दिखावा पसंद नहीं है सुगंदा कर रही है बाबा आपके नित्र खुले है आपके नित्र खुले है बाबा आप मुझे बताए मैं कौन से महिने से सोला सुम्बार के बरत प्रारम करूँ उसका विधान किया क्या विधान कहा भगवन बढ़नन करे रिशियों ने कहा सुनो सुगंदा ये सोला सुम्बर का बृत कोई साधरन नहीं है सुगंदा संतान की प्राप्ती के लिए अगर सोला सुम्बर का बृत उठाया जाता है तो श्रावन के पहले सुम्बर से उठाया जाता है कब से उठाना चाहिए श्रावन का पहला सुम्बर सुनो सुगंदा यदी कोई विशेश बिमारी हो गई बहुत रोग हो गया तकलिफों में जिंदगी चल रही हो बहुत कश्ट प्रत जीवन चल रहा है तो बेसाग के महिने के पहले सुम्बर से सोला सुम्बर का बृत उठाना चाहिए और सुनो सुगंदा उत्तमवर उत्तमघर वेपार वेवसाय नोकरी पद परतिष्ठा के लिए अगर हमें बृत करना है तो मारगशीर शमाश का पहला सुम्बर से इस बृत को प्रारम कर देना चाहिए मारगशीर शमाश का पहला जो सुम्बर हो उसमें इस बृत को प्रारम कर लो और सुनो सुगंदा ये ब्रत दोपाहर के तीसरा जो पाहर हो प्रदोशकाल उस प्रदोशकाल के समय पर आप इस शिवलिंग की पूजन अपने घर में पार्थिव बना कर इस्मरण करकर भगवान देव अदिद्यों महादेव के लिए परशाद तैयार करकर आप जिस भाव से भगवान शंकर का आटा से कर या चूरमा बना कर या मलिदा बना कर जो भी आप बना रहे हैं उससे तीन हिस्से परशाद के इस सोला सुमर के ब्रत में भी होते हैं कितने हिस्से होते हैं तीन हिस्से परशूपती ब्रत में सोला सुमर के ब्रत में एक अंतर भारी है परशूपती ब्रत में दो हिस्से मंदिर में रह जाते हैं एक हिस्सा अपने साथ आता है और स्वयम को खाना पड़ता है पर सोला सुमर के ब्रत में या भाव है एक हिस्सा भोले नात का रहता है दूसरा हिस्सा भक्तों के लिए शिव भक्तों के लिए रहता है और तीसरा हिस्सा आपके लिए रहता है यदि पूरा ना पा सकें तो दूसरे को भी आपके हिस्से का परशाद दे सकते हैं प्रान कर सकते हैं अब जाओ बड़ा सुंदर प्रसंग नर्सिंग पुरान का आता है एक बड़ा सुंदर प्रसंग आया सोला सुंबार के परशाद को कईम आता है जब सोला सुंबार का उध्यापन करती है सोला जोडे आमंत्रित करती है और सोला जोडों को घर में बुलाकर जो भोजन कराती है तो वो सोला जोडे जो भोजन करने वाले होते हैं या सोला सुमबार के उद्यापन हम तो आप से यहां तक कहेंगे कि सोला सुमबार का उद्यापन अगर किसी किया महले में कालोनी में घर में किसी कियां हो रहा हो तो उसके यां अब भोजन भंडारा खाने के लिए जाओ चाहे मत जाओ पर सोला सोंबार का अगर परशाद का उध्यापन का अगर परशाद मिल जाए तो दोनों हतेलियां फेला कर शिरी शिवाय नमस्त उभ्यम कहकर ओम नमस्त शिवाय बोलकर नमस्त शिवाय बोलकर अपनी कामना करकर किसी की अगर उध्यापन हुआ हो दोनों हतेलियां भेला कर उससे थोड़ा सब परशाद मांग कर उसी के दरवाजे पर खाकर आजाईए आपकी जिन्दगी को सुख का हनुभव हो जाए एक बहु रोमा नाम का एक देत्य था एक असुर बहु रोमा एक बार बहु रोमा नाम का ये देत्य ये असुर मारग से निकल कर जा रहा था और किसी एक रिशिवर ने एक गुरू ने एक संत ने उस बहु रोमा देत्य को देखा नर्सिंग पुराण का चरीत कोई आप से पूछे कि 16 सुमर के ब्रत का परशाद का महत्व क्या है क्या महत्व बहुत ध्यान देना यहां पे माता है पशुपती ब्रत करती है पशुपती ब्रत अगर आप लोग करते हैं तो उसके दो हिस्से मंदिर में छोटते हैं परशाद के बोलो रीजी जीओ सही है मंदिर में आप जो परशाद के दो हिस्से छोड़ कर आती हो बहुत सारी माताएं ब्रत करती है और माँ परशाद के हिस्से रखे रहते हैं मन्दिर का पुजारी हो मन्दिर के पंडी जी हो या मंदिर की कोई नारी कोई पुरुष कोई बच्चा कोई बड़ा उस पर्शाथ को एक अग्रीत कर लेता है और उस परशाद को जो भक्त लोग दर्शन करने आते हैं जिनका पशुपती ब्रत नहीं रहता या जो दर्शन करने आये या गाउं के बच्चे हों नगर के बच्चे हों कालोनी के बच्चे हों उनको वो परशाद जो बित्रन किया जाता है शिव महापुरान की कंथा करती है हज्जारो हज्जारो हश्मिक यग्य का जो फल प्राप्त होता है वो मात्र वो परशाद के बित्रन से और उसके पाने से प्राप्त हो जा आप लोगों मैंसे कोई माता ने करा कभी ऐसा अगर कोई परशाद चड़ा कर गया परशुपती नात ब्रत का दो हिस्सा छोड़ कर गया और मात बहुत सारी मातां उन्हें छोड़ दिया और वो सब चली गई उसके बाद वो परशाद रखा रहता है तो उसको एक तसले में एक पात्र में एक अगरित करना चाहिए और उसको बाटना अगया हचारोश में क्यक्यके भल के बराबर वो पॉन्हेत पुणने ता पशुपती नात के बृत को वित्रन करने की उसको पाने की तीन चीजे बड़ी महत्वक्षण है शिवा मंदिर में एक जो दिया लगाकर चले गए शिवाले में जो दीप लगा कर चले जाते हैं दिया रखकर चले जाते हैं वो दिया ठंडे हो गए हैं उनको उठा कर एक जगा पर ले जाकर रख देने से जीवन में कभी विपदा की अगर घड़ी आती है विपदा की घड़ी से मतलब होता है कोई बड़ा रोग आ गया कोई एक्सिडेंट हो गया उस एक्सिडेंट के समय पर एंबुलेंस भी नहीं आई कोई नहीं आया आपने भगवान संकर के सामने से रखे हुए दिये जो ठंडे हो चुके जले हुए नहीं जो ठंडे हो गये जिनमेना दीप में कुछ भी नहीं बचा वो ठंडे हो गये उनको उठा कर आपने अगर एक और ले जाकर भी रखा है अगर कोई आपकी पिपदा की घड़ी में खड़ा नहीं होता तो वो दीप जिनको आपने उठा कर एक और ले जाकर रखा है देवादीदेव महादेव के मंदिर में महादेव आपको उठा कर ले जाकर कहीं सरिष्ट जगा पर जरूर रखते हैं इनिश्यक्ता रखे बोलबम का नारा है अगरा है उस दीप को रखे तीन चीज़े बड़ी मात्व के परशाद शंक्तर के मंदिर का पशुपती बृत का परशाद एक शिव मंदिर में रखी हुई जल से भरी हुई बाल्टी हंडा अब हमें यहां छिंदवाडा का तो नहीं मालूम यह शिव पुरान तो कहती अपने घर से जल लेकर जाना चाहिए आप लोग ले जाते हो ना पर मंदिर के अंदर भी पाल्टी भर कर रखा रहता है पानी यहां रखते है क्या कि कोई भगता है और उसको चड़ाना हो तो वहां से भर कर वो पाल्टी वो हंडा अगर तुम्हें दिख रहा है कि खाली है और बावडी, कुवा, नल दूर है या बाहर है तो प्रयास करना कि वो पाल्टी, वो हंडा वो घगरा आप उसको भर कर मंदिर में जरूर रखा राना जित्ते लोग जल चड़ाएंगे वो जल आपकी ओर से चड़ा हुआ होगा उसका फ़ल अपने का तीन चीजों का इस स्मर्ण रहे कल अमने कथा में कहा ता गुरु नानक देवजी की कथा वर्णन करी थी तो गुरु नानक देवजी की कथा में अपने बाले की कथा स्मर्ण करी थी उस बाले से कहा कहीं लंगर हो रहा हो कोई लंगर्चक रहा हो कोई भंडारा हो रहा हो कोई भोजन कर उसका एक क्रम है समझाया ले कल की कथा में सब आज की कथा में अपन ये श्रबन करो ये सुखर तो नर्सिंग पुरान कह रही है बहुरोर्मा नाम का देते हो एक रिशीवर ने पूछ लिया तुम तो देते हो तुम तो असूर हो पर समझ में नहीं आया कि तुम देते हैं असूर होकर ये शंकर जी के मंदिर के बाहर क्यों बेठे रहते हैं एक रिशीवर ने गुरुवर ने पूछ लिया एक संत ने पूछ लिया कलकथा में कहा था जिसको जनता चुनती है वो संसद में बेटता है जिसको भोले नाथ चुनते हैं वो शियू महापुरान में बेटता है तो वो कहे न जो नाम उनका लेवे भोले जी दर्शन देवे भोले नाथ ब्यूटी फूल जो नाम उनका लेवे भोले जी दर्शन देवे भोले नाथ ब्यूटी फूल शिव अकेले ब्यूटी फूल नहीं जो नाम उनका लेवे जो नाम ले रहा है, जो गुणगान कर रहा है पन पर बागंबर पैने कले सर्पों की माला जो नाम उनका लेवे, भोले जी दर्शन देवे, भोले नात बीटीफूल जो नाम उनका लेवे, भोले जी दर्शन देवे, भोले नात बीटीफूल केवल शिव पी उटी फुल नहीं अकेले जो उनका नाम ले रहा है जो उनका गुणगान कर रहा है जो शिव पुराण की कता को रस्तत्व के साथ श्रवन कर रहा है अरे कितनी बड़ी बात नरसिंग कुराण में लिग दी बहु रूमा के चरीतर में बढ़नांग किया गया अगर सूनो बहू रूमा रिशीवर कह रहे हैं सूनो बहू रूमा सुन बहू रूमा अगर संसार का मनुष संसार में रहने वाला जीव जिन्दगी में अगर सोला सुम्बार का पृत भी नहीं कर पाया और अगर सोला सुम्बार की मात्र शिव तत्व कथा को श्रवन कर लेता है तो सोला सुम्बार के उध्यापन और पृत का पल मिल जाए चंदवाड़ा की पवित्र भूमी पर जितने लोग कथा सुन रहे हैं और जो चंदवाड़ा वासी रहे गाएं उनसे निवेदन है अगर मोका मिले तो जीवन में दूसरी बार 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 शिव पुरान अपने चंदवाड़ा में नहीं आएगी बड़ी मुश्किल से कहीं जे शुकला जी की यहां पर कथा चल रही थी उस समय पर जो निमंतन दिया उस समय की कथा का क्रम आज यहां पर विराजमान हुआ है कहीं भाग लेकर आये होगे तो यह कथा हम तो कथा कहेंगे पांच दिन पूरे होंगे चले जाएंगे पर यह विश्वा से हमारा जिसने पांच दिन इस कथा के पंडाल में बेट कर मैं धन्यवाद दूँगा कई चंदवाड़ा की माता है चंदवाड़ा की माता है पांच दिन के लिए अपना अपना दरी अपना आपको देखकर आ जमें उज्जेन की कथा याद अगई उज्जेन में उज्जेन के लोग कथा फंडल मेरे रहे थे क्या देता है वो उसी कहाद चोड़ना नहीं कथा यहापर बहुरोमा नरसी पुरान कर रहे यह बहुरोमा का चरीत्र स्पष्ट वर्णन कर रहा है कि अगर सोला सुंबार का बृत भी नहीं कर सकते है तो ये पाच दिवसी है जो सोला सुंबार शुमाहपुरान की कथा सोला सुंबार के बृत के महत्व की चल रही है उसको ही सुन लेना तो तुम्हें पूरे सोला सुम्बरवृत का प्राप्त हो जाए पूरे सोला सुम्बर ऑक भाळ के देते हैं कब बदल देता आप दो दिन से देख रहे हो कल और आज तुम्हें इतना अंदाजा नहीं होगा कि रातरी को दो बजे राज से लगातार पानी गिर रहा है जो सावन के महीने में गिरना था वो भादों में गिर रहा है ये भगवान भोले नात है सावन को कब भादों कर दे और भादों को कब सावन कर दे ये उसी क्या आप उसका कोई ठीका नहीं कोई भरोस आप करोज की भक्ति आप करोज का स्क्मर है हम आप से कहेंगे कभी मोका मिल जाए आप दिन में कथा नहीं सुन सकते तो रातरी में सोला सुंबार बरत कथा को अपने मोबाइल पर सुनो बहु रोमा तू तो देत्य है तू तो असूर है और असूर होकर देत्य होकर तू शंकर के मंदिर के बाहर बेठा है बहु रोमा ने कहा मेरे पूर्व के संसकार होंगे बहु रोमा कहता है मैं चंद्रवंस के राजाओं म में एक राजा था मेरा नाम जैद्वज था 16 संबर प्रत का बड़ा भाव मैं चंद्रवंश के राजाओं का राजा था मेरा नाम चंद्रवंशी राजाओं में था मेरा नाम जैद्वज था मैं जैद्वज मेरा नाम जैद्वज था मैं अपने सिंगासन पर बेठा राजसत्ता का आनंद लेता था एक बार मेरी चित्वर्ती में आया तो मैंने देवताओं के पास में जाकर निवेदन करा गुरुजनों से पूछा मुझे चंद्रवंस का राजा जैद्वज बनाया गया ये जैद्वज मेरा पुन्य कौन सा है जो ये राजगती मुझे मिली पुन्य कौन सा तो रिशियों ने गुरुँगों ने कहा था जैद्वज पूर्व जन्म में तुमने शिव मंदर में सेवा करी उसका फल ये मिला कि तुमें राजसिंगहसं प्राप्तो हुआ राजसिंगहसं इंजिनियर की पढ़ाई एक कोलेज की अंदर पान्सो तोसो एक हजार बच्चे पढ़ते हैं एक ही किलास के एक जैसे इंजनियर बनते हैं एक जैसे क waffle competition exam में बेटते हैं परिमांदरी से बोलो क्या उनकी नोकरी एक जैसी मिल जाती है सबकी तनखा एक जैसी रहती है कोई कोई इंजीनियर इसा होता है कि उसकी तनखा प्रबल होती है बड़ी company मिल जाती है और उनती और उनती बढ़ता चले जाता है और कोई कोई एक company में लगा तो पूरी जिन्दगी वही निकाल देता है एक ही company में उसका जीवन चले जा रहा है और दूसरे ने तरक्की कर ली जब हम उसको देखते हैं तो सोचते हैं बताओ हम साथ पड़े हैं साथ रहे हैं इसने तरक्की कर ली हम वहीं की वहीं हैं कारण क्या है एक तो उसकी लगन दूसरी उसकी मेहना और तीसरा उसके पूर्व जन्म में जो उसने संकर के मंदिर में कोई सेवा करी होगी उसका पुन उसको राज सिंगा सतां लेकर चला गया उसके राज सिंगा हसं तक लेकर गया शंकर का करा गया भजन शंकर का करा गया गुणगान संकर का करा गया स्मरन संकर जी पे चढ़ाया गया एक लोटा चल तुम चढ़ाकर भूल भी गए महादेव नहीं भूलता वो याद रखता है याद रखता है तो ऐसे तुक की घड़ी में वो महादेव तुमारे सम्मुक में आकर देवी देता है ऐसे तुक की घड़ी में सामने आकर बना हो जाए क्या देगा आपको सीवरवाला महराज भी नहीं बता सकता कि वो क्या देगा आप सब को धन्यवाद देना चाहिए माननी कमलनाच जी को जो ये शंकर की कथा को लेकर यहाँ ये शिवतत्व को लेकर यहाँ तक पहुँचें दुनिया के लोग अगर किसी राजनेता किया कथा होती है तो कहते हैं राजनेता में कथा हो रही है हम कहते हैं राजनेता कथा नहीं करवाता कथा तो भोलेनाच जब करपा करते हैं तब होती है जब शिव करपा करें तब कथा होती है वो तो ये छंदवाडा वालों ने संकर जी को सावन के महिने में खोब जल चड़ाया होगा तो बाबा ने करुणा करकर भादों में बुला लिया ये शिवतत्वती प्राप्ती शंकर की उदार था शंकर की करुणा है उनकी उदार हमने माननी कमलनाजी से पूछा था कि चुनाओ का समय है आपको बार बार जाना पड़ेगा कथा में कैसे बेट पाऊगे का गुरुजी चिनवाडा वासियों के लिए कथा है संपुन प्रदोश और संपुन देश के लिए कथा मैंने आपकी कथा मोबाइल पर बहुत सुनी है गुर्देव बस एक अभीलाशा है चिनवाडा की कथा भी मैं अगर यहां नहीं भी बेट पाया तो मेरा नियम है मैं रात्री को कम से कम तीन घंटाब की कथा जरूर सुनूँगा ये शिवतत्त्व की प्राप्त है इसको ओगड़ी कहते हैं शंभू कहते हैं हमने पूछा रात्री को सोते कब हो गुर्देव कारे बहुत रहता है राजनीती के अंतरगत तो जगना भी बहुत लेट तक होता है फिर तो सुबह लेट उठते होगे नहीं नहीं गुर्देव उठना भी जल्दी पढ़ता कोई भी सदस जब चाहे अभी हमने आपको कहा सुनो हमने इंदोर में एक बार कथा में कह दिया था कि जो तुम कथा यहां से सुनकर जाते हो अपने घर के लोगों को सुना एक नई नवेली बहु जिसकी साधी छे महीने हुए थे वो कथा में आके बेट गई घर पे जाकर कथा सुना देती उसका पती तीसरे दिन कथा में आ गया पत्नी ने कहा गुर्देव आज मेरे पती आए है हमने उसे पूछे लिया तु दो दिन कथा में नहीं आया आज केसे आया उसने का रात को नो से बारा सुनने से अच्छा है तिन में दो से पांस सुन लूए कथा सун के आती है पूरी कथा मुझे सुन आती है जरा समी नीन का जबका लगता है तो पाउँ दवाते जबाते चिम्ता खोड़ दे दी यह साथ दिन की कथा में पांच बार चिम्ता खोड़ दिया इसमें गुर देव इसलिए मन कर गया मैं तो कथा में जाकर बेट जाओ तो ये जित्ते जीजा बेटे दिख रहे हैं इनको मालू मैं घर जाएंगे वो सुनाएगी सुन लो अच्छा है अब इनने सोचा अपन जाकर सुना देंगे कि आज महराज सीवर वाले में ये बोला रहो तत्व की प्राप्ती करें ये ये चंदन नगर में रहने वाली बहन लिख रही है जिसका बेटा पलंग पर पड़ा रहता था नहीं सुनता विकलांग वो भी जल चड़ा कर पहुँच गए हमारे पास कोई विद्या हमारे पास कोई भभूती हमारे पास कोई मंत्र हमारे पास कोई बेल हमारे पास कुछ भी नहीं है केवल एक ही चीज है कि आपके घर के पास जो शंकर का शिवालय हो वहाँ जाओ शंकर को रिजाओ वो तुमारा हो जाए तुम उसके हो जाओ, इसके सिवाए कुछ नहीं है, कुछ भी है कई लोग कहते हैं हमें गुरू जी से मिलना, हमने का हम से मिलकर क्या करोगे गुरू से मिलने कितनी तमन्ना रखते हो, एक बाबा से मिलने की तमन्ना रखी है वो मिल सकता उसे मिलिए हम से मिलकर क्या करो जाए हम तो आपके जैसे जैसे आपका सरीर वेसे हमारा सरीर दो रोटी तुम भी काते हैं भी काते हैं तुम भी आनन में जीते हैं भी आनन में जीते हैं तुम भी एंजुआ हैं भी एंजुआ हैं महराजों के पीछे गुरुओं के पीछे दोड़ते रहते हैं हम नहीं चाहते कि तुम हमारे पीछे दोड़ो क्योंकि हम हमारे चक्कर में नहीं रहना चक्कर में तो एक की रहना वो है काल अधिपती मेरा शिव ओगरदानी मेरा मा काल राजा मेरा संभू मेरा ओगरदानी कहा शुगंदा ब्रत करें बहुरोमा देते हैं और देते बहुरोमा को पूछा जय द्वज नाम है जय द्वज तुमारे पास में ये सत्ता ये राज्षिठाट ये सिंगासन ये आनन तुमारे पास कहां से आया तो कापूर्व समय में मैं संकर के मंदिर में सेवा किया गरता था उसका पुन्न मेरे खाते में आया जिससे मुझे चंद्रवंश का राजा जैद्वज बनाया गया परन्तु मैंने एक गल्ती कर दी एक बार देवरिशी नारत शिवजी पर जल अर्पित करकर आ रहे थे और उनको देखकर मैंने हस दिया आपसे निवेदन है संकर जी के मंदिर से कोई स्त्री आए कोई पुरुस आए, कोई बच्चा आए, कोई बुड़ा आए कोई केसा भी ब्यक्ती संकर जी के मंदिर में जल चड़ाने जा रहा हो जल चड़ा करा रहा हो आप दुनिया पर कमेंट्स करना आप दुनिया पर अपशब्द कहना आप दुनिया पर उंगली उठाना आप दुनिया को ताना देना पर शंकर जी पे जल चड़ाने वाले को कभी ताना मत देना क्योंकि उसका जवाब वो नहीं देता उसका जवाब महादेव देता उसका जवाब महादेव देता शंकर का भक्त कभी जवाब नहीं देगा जवाब देगा शंकर भगवान शिब मेरा ओगड़ी मेरा दयालू मेरा दाता जवाब वो दे मीने गलती कर दी जैध़च करते हैं मीने गलती कर दी क्या करी देवरीशी नारश शिब जी के मंदिर से आ रहे थे जल चड़ा कर में उनको देखकर हस दिया हसा में कई लोगों क्यादत रहती है जल चड़ाने वालों को देख परस देते हैं बताओ कासी यूर वाले महराज के चक्कर में पढ़ी है ढोंगी हो गए ढोंग हो गया परपंच हो गया ये हो गया ना ना आग लगे बस्ती में अपन रहो मस्ती में क्या किसको रोई है चादर तान के सोई है अपने को टेंसन नहीं लेना कोई कुछ बोल रहा है उसको बोलने दो जो बोल रहा है उसे बोलने दो कोई कुछ भी कहे किता भी ताना दे देन दो अभी कथा के शुरू में कहा था तुमारी परसंसा करने कम हो जाएं चलेगा पर तुमारी निंदा और बुराई करने वाले कम नहीं होना चाहिए होने दो तुमारी तरक की उसी से तुमारी उन्नती उसी से बहु रोमा मेरे गलती हो गई थी मैं हस दिया देवरिशी नारत ने मुझे श्राप दे दिया तुम असुर होगे राप्छस होगे अब मेरा कल्यान कैसे होगा तो का तुमारा कल्यान के वल एक की बात से होगा कहीं कोई बरत करकर सोला सुंबार का आनंद लेकर कोई शिवालय देवालय में जाकर सफाई करो पूजन करो अर्चना करो कोई अगर शंकर को जल चड़ाता हुआ भी आ रहा होगा उसके कलश का एक जल का छीटा भी लग गया तुमारी मुक्ती हो जाएगी और यदि सोला सुंबार बरत का कहीं परशाद का एक अंश भी तुमारी जीवन में मिल गया तो तुमारा कल्यान निश्चित हो जाएगा और वही हुआ 16 सुम्बार भगवान शंकर के परशाद का एक ठाग प्राप्त होता है नरसी पुरान कती है, उसके जीवन का अनंद पा जाता है सेवा के फल से देट्ट्य की योनी जुड़ जाती है वो भगवान शंकर के ठाम में जाकर बेट जाता है एसे सुला सुम्बर ब्रत के परशाद की मून है बहुरो मा ये फल है ये सेवा करो मंदिर की चाकरी सेवा अर्चना ये फल दे जाती है हम आनन्द दे जाती है बक्ती आनन्द दे जाती हम करो से समय आया सावन का महिना बेसाद का महिना और तीसरा जम के बोलो मार्ग शीश का महीना ये तीन महीने ऐसे होते हैं जिन में सोला सुम्बार के बृत को पहले सुम्बार पर उठाया जाता है कलपन श्रबन करेंगे इसमें सोला सुम्बार के महत्वता वर्णन सुनेंगे कलपन